B A B com B S C M A M com करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV PG college के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, Siwan.
दो राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, महाराष्ट्र और झारखंड में। आपको बता दें कि झारखंड में जहां दो चरण में चुनाव होने वाले हैं, तो वहीं महाराष्ट्र में एक चरण में चुनाव होने वाले हैं, यानी 13 नवंबर और 20 नवंबर को चुनाव होने वाले हैं और 23 नवंबर को चुनावी नतीजे आएंगे। लेकिन आपको बता दें कि इसी दौरान कई सारे ऐसे सीट हैं जहां पे उपचुनाव भी होने वाले हैं। बिहार के भी कई सीटों पे उपचुनाव हो होने जा रहे हैं। आपको बता दें कि JDU दो सीटों पर चुनाव लड़ रही है, बेलागंज है और इसके अलावा एक और सीट पर चुनाव लड़ रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि Siwan के रहने वाले JDU नेता इमरान अंसारी को इस बार JDU ने स्टार प्रचारक बनाया है और स्टार प्रचारक बना के इनको बेलागंज भेज रही है। यानी बेलागंज में जो चुनाव होगा तेरह नवंबर को, उसके लिए कल से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी और इमरान अंसारी भी कहीं ना कहीं उस प्रचार के हिस्सा बनेंगे। जो सूची बिहार से आई है उस सूची में इमरान अंसारी जी का भी नाम है। तो इमरान अंसारी जी हमारे साथ हैं, इनसे बातचीत करेंगे उपचुनाव को JDU किस तरीके से देख रही है और कैसे इस चुनाव में जीत हासिल करना है, इन तमाम बातों पर चर्चा करेंगे और बेलागंज में जो उम्मीदवार है उसके लिए क्या तैयारियां चल रही है इसको लेकर बातचीत करेंगे। बहुत स्वागत है इमरान जी आपका।
जी, NEWS INDIA का भी स्वागत करते हैं।
जी जी इमरान भाई, आपको स्टार प्रचारक बनाया गया है, काफी युवा हैं और एक बड़ी जिम्मेदारी आपको दी गई है, क्या कहेंगे?
हम लोग माननीय मुख्यमंत्री जी का जो विकास कार्य किए हैं बिहार के लोगों के लिए, वो जनता के बीच लेकर जाएंगे।
जी।
बहुत लंबी लिस्ट है जिससे जनता बिहार के काफ़ी प्रभावित है उनके कार्यकलाप से।
जी। हाँ।
तो हम लोग सभी बिहार और झारखंड जहां भी हमारी पार्टी चुनाव लड़ रही है, एनडीए लड़ रही है, वो चुनाव हम लोग आसानी से जीतेंगे।
हाँ। अच्छा, अल्पसंख्यक को लेकर एक बात चलता है कि बिहार में अल्पसंख्यकों के लिए, क्योंकि यूपी का अल्पसंख्यक और बिहार का अल्पसंख्यक में एक चीज है, कई लोग नीतीश कुमार को ये कहते हैं कि बहुत उन्होंने काम किया है अल्पसंख्यक के लिए, बहुत लोग हैं जो कि उनके काम से खुश भी नहीं है। आपको क्या लगता है नीतीश कुमार ने अल्पसंख्यक समाज के लोगों के लिए क्या किया है?
देखिए, बिहार के अल्पसंख्यक समुदाय को
जी।
लोग, हम लोग बदनाम हैं, अल्पसंख्यक समाज बदनाम है कि एनडीए और नीतीश कुमार को वोट नहीं देता है।
जी। हम्म, हम्म,
लेकिन हम अपील कर रहे हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी जो इस देश के अंदर बिहार में अल्पसंख्यकों के लिए जो कार्य किए हैं, शिक्षा का क्षेत्र हो, कब्रिस्तान घेराबंदी हो, मदरसा के मान्यता देना हो, तो हम लोग वोट नहीं देने के अलावा देने के बाद भी माननीय मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक के अलावा सभी जात हाँ, राजद की तरफ ज्यादा झुकाव रहता है, लेकिन वोट नहीं देने के बाद भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने अल्पसंख्यक के साथ साथ सभी समुदाय के लिए बहुत बड़ा बहुत सारा कार्य किए हैं।
हम्म, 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 हम्म। क्योंकि अल्पसंख्यक राजद की तरफ ज्यादा झुकाव रहता है। हाँ, हाँ, हाँ,
इसलिए अगर कोई हमारे लिए अगर करता है, सोचता है, समझता है, तो हम इस बार बिहार के बिहार के बिहार के अल्पसंख्यकों से उम्मीद है और विश्वास है कि अब माननीय मुख्यमंत्री जी को अपना मेहनताना हक देंगे,
हम्म, जी। हम्म। हाँ।
मेहनताना हक देंगे। क्योंकि अगर कोई आपके लिए सोच रहा है, अगर किया है, तो हम लोग इस बार वोट में तब्दील करेंगे।
जी।
और
अच्छा, बेलागंज विधानसभा में जा रहे हैं, कौन इस बार उम्मीदवार बनाए गए हैं बेलागंज से और क्या कुछ आप लोग वहां पे चुनावी प्रचार के दौरान करने वाले हैं?
बेलागंज में हम लोग के पार्टी के मनोरमा देवी जी सीनियर नेता हैं, चुनाव लड़ रही हैं, अनुभवी हैं और माइनॉरिटी इस बार खुलकर उनको सपोर्ट करेगा माननीय मुख्यमंत्री जी के नाम पे, नीतीश कुमार जी के नाम पे।
जी। हाँ। अल्पसंख्यक इस बार JDU को वोट देगा आपको लग रहा है?
हंड्रेड परसेंट क्यों क्यों नहीं देगा?
हाँ। हाँ।
आरजेडी जो माई समीकरण चल रहा था, माई मतलब मेरा हो गया है, वो वो किसी का नहीं है, ना दलित का है ना मुसलमानों का है, किसी के हित के बारे में नहीं सोचता है।
जी। हाँ। बिल्कुल।
अगर दूसरे के हित के बारे में सोचती तो सुरेंद्र यादव का बेटा वहाँ कैंडिडेट नहीं होता, जगदानंद बाबू का बेटा कैंडिडेट नहीं होता। वो आप परिवारवाद हंड्रेड परसेंट परिवारवाद करते हैं।
यानी आपको लग रहा है कि आरजेडी परिवारवाद कर रही है? हम्म।
कहाँ माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार अपने बेटा को बिहार के राजनीतिक में लाए?
हम्म। हम्म।
वो सभी समाज के, सभी जाति, सभी धर्म के लोगों को आगे बढ़ा रहे हैं, सभी जो उस लायक है उस पद पे जा रहा है।
जी। जी। अच्छा, दो सीटों पर आप लोग चुनाव लड़ रहे हैं इस बार जदयू उपचुनाव में, तो कहीं ना कहीं ये माना जाए कि ये जो नतीजे होंगे 25 से भी जोड़ के इसको देखा जाना चाहिए।
ये सेमीफाइनल है, 2025 में 225 सीट आएगा।
जी। जी। 225 कुछ ज्यादा नहीं बोल रहे हैं इमरान भाई?
क्यों 225 सीट आएगा? क्योंकि आप जो माइनॉरिटी का नाम लिए हैं, माइनॉरिटी का राजद से मुंह भंग हो गया है और जो राजद को हम लोग लोग जो माइनॉरिटी समाज वोट देता है, वोट तो देते आया है, मिला क्या है?
हाँ। हाँ। जी। हाँ।
कुछ नहीं, ना विकास के नाम पे मिला है, ना कोई हमारे बड़े बड़े लीडर डेट करते हैं, तो उनके याद में वो लोग उनके याद में सभा तक भी नहीं करती है।
बिल्कुल, एक सभा तक आयोजित नहीं होता।
तो माइनॉरिटी सिर्फ वोट देगी और अपना खून देगी।
हाँ।
तो वोट ऐसे जगह दे जो हमारे लिए काम कर रहे हैं, माननीय नीतीश कुमार जी काम कर रहे हैं, तो उनको वोट दीजिए।
अच्छा, आप ये स्टार प्रचारक के रूप में जब जाएंगे बेलागंज, क्या लोगों को समझाएंगे वहां के अल्पसंख्यक समुदाय खास करके, क्योंकि स्टार प्रचारक आपको बनाया गया है तो कहीं ना कहीं अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों से मिलेंगे, बात करेंगे।
लोगों को क्या चाहिए? हम अपने समाज के लोगों के बीच जाएंगे और बोलेंगे कि माननीय मुख्यमंत्री जी काम किए हैं और काम के नाम पे हम लोग वोट मांगेंगे और आप लोग बहकिए मत।
जी। जी। हम्म, मतलब काम के नाम पर बोलेंगे। हम्म। हाँ।
जो राजद को आप लोग जो वोट दे रहे हैं, वोट देने से आप लोगों को कुछ हासिल हुआ नहीं।
हाँ। हाँ।
बिहार डेवलपमेंट के आज सूची में है, बिहार आगे जा रहा है, रोज़गार में आगे जा रहा है, शिक्षा में आगे जा रहा है, हर चीज़ में आगे जा रहा है।
हाँ।
नीतीश कुमार एक एक मिनट एक एक समुदाय एक एक लोग के बारे में सोचते हैं, तो हम क्यों नहीं वोट देंगे?
हाँ।
आप लोग ज़रूर वोट दीजिए और कैंडिडेट को जिताकर हम बूथ लिस्ट लेंगे माइनॉरिटी का, वहाँ से हर हाल में जिताना है और हम लोग का कैंडिडेट हर हाल में जीतेगा भी। और माननीय मुख्यमंत्री जी का हाथ जब मज़बूत होगा तो माइनॉरिटी पे सभी समुदाय सभी जाति के लोगों का भरोसा भी होगा।
जी। अच्छा, लेकिन एक चीज है, अल्पसंख्यक को जोड़ने की जब बात की जाती है तो एक सवाल हमेशा खड़ा होता है, इसलिए अल्पसंख्यक खुल के उनके साथ नहीं आ पाती है कि कहीं ना कहीं नीतीश कुमार बीजेपी के साथ जाकर मिल जाते हैं, कभी राजद के साथ रहते हैं, फिर कभी बीजेपी के साथ चले जाते हैं।
जी। देखिए नीतीश कुमार देखिए हम नीतीश कुमार लोगों के भविष्य के लिए, बिहार के भविष्य के लिए इधर उधर जाते हैं, पार्टी अपने मन से नहीं बदलते हैं, बिहार के फ्यूचर देखते हैं और यहाँ के अमन चैन कायम करने के लिए वो जाते हैं।
ये लगातार सवाल उठता रहता है उनके ऊपर। हम्म। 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 हम्म।
जो भी बिहार के 12 करोड़ 13 करोड़ आबादी पर अगर कोई भी पार्टी अगर आंच उठाएगा या उंगली उठाएगा तो उसके लिए वो अपना डिसीजन लेते हैं।
अच्छा।
उनका पूरा बिहार परिवार है, चाहे दलित हो, मुस्लिम हो, चाहे अगड़ा हो, चाहे पिछड़ा हो, सबको एक नज़र से देखते हैं। इसलिए
यानी आप ये कहना चाहते हैं कि परिस्थिति ऐसा बन जाता है तो बिहार के लोगों के भलाई के या फिर हित में ही जाना पड़ता है।
राजा महाराजा भी परिस्थिति के हिसाब से अपना दाव बदलते थे, अपने प्रजा को सुरक्षित करने के लिए साइलेंट हो जाते थे, कभी युद्ध करते थे।
हम्म। हम्म।
तो माननीय नीतीश कुमार को सभी लोग इस बार सभी समुदाय के लोग वहाँ वोट देगा और वहाँ से कैंडिडेट विजयी होगी।
चलिए, तो हमारे साथ इमरान अंसारी जी हैं, जो कि आप बता दें कि Siwan के बड़हरिया के रहने वाले हैं और इस बार इनको स्टार प्रचारक बनाया गया है। स्टार प्रचारक की भूमिका निभाएंगे और बेलागंज में लगातार ये लोग कैंप करेंगे। आपको बता दें कि कल से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी और उसके बाद से लेके लगातार 12 तारीख तक ये लोग बेलागंज में रहेंगे, जहां पे लोगों को समझाएंगे, JDU के पक्ष में वोट देने की अपील करेंगे। ऐसे तमाम खबरों के लिए देखते रहे NEWS INDIA TAK।